हलो दोस्तों, वेलकूम टू आवर चैनल, आज के वीडियो में हम पीपी के बारे में जानेंगे, पर्सनल प्रोटेक्टिव एक्टिव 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 एक् जेरी और इल्नेस का चांसेश कम हो जाता है। तो भी सेफटी परपस के लिए हम इसको पेहनते हैं। इसको पर्षटी की इक्रपेंट कहा जाता है। अब हम एक वीडियो के माधियां से देखेंगे कि पीपी क्या होता है और इसको पेहनने से क्या वेनिफिट है, क्या फायदा है। सेफटी ग्लासेश पहनना ना भूलें। ये आपकी आँखों को सुरक्षत रखते हैं। अपने हाथों को छोटी मोटी चोट से बचाने के लिए हैंड ग्लव्स का ज़रूर इस्तमाल करें। मशीन का प्रयोग करते वक्त या फिर जहां कहीं तेज आवाज आती हो, वहां अपने कानों की सुरक्षा के लिए इयर प्लग्स का इस्तमाल किया जा सकता है। तो अभी आपने देखा P.P.E. के टाइप्स या उसके यूजेस। अभी हम और वाट टाइप्स को एक बड़ देख लेंगे। इसे जो पहला है है हेट प्रोटक्शन। हेलमेट और हाड हैट्स यह जो हमको उपर से गिरने वाले किसी भी चीज से बचाता है। तो हमारा दूसरा जो P.P.E. है वो आई इन फेस प्रोटक्शन है। इसमें हम उसेप्टी गिलाज गोगास या फेस सिट का यूज करते हैं। अपने आई और फेस को केमिकल कशीटे और फ्लाइंग डब्रीज और बहुत यदिक लैट से बचाने के लिए। हमारा तीसरा P.P.E. है फूट प्रोटक्शन के लिए। इसके लिए हम सेप्टी बूट या सेप्टी सूर जूज करते हैं। जिसके आगे में एक स्टिल का प्लेट रहता है। जो हमको किसी भी चीज से देक्राने के वक्त हमारे पैर को बचाता है। फायर में कोई भी चीज गड़ने से बचाता है। और साथ में यह हमारा एलेक्ट्री का अज़ाट से भी सेप्टी प्रोटक्शन करता है। नेक्स्ट चौथा जो P.P.E. है वो बोडी प्रोटक्शन है। इसके लिए हम कवर ओल, वेस्ट और एप्रोन यह सारा क्लोथ पहनते हैं जिससे यह हमारे बोडी को प्रोटक्ट करता है। बहुत सारे चीज होसे जैसे केमिकल हो गया, हीट और डस्ट यह सारे चीज होसे हमारे बोडी को प्रोटक्शन करता है। हमारा नेक्ट प्रोटक्शन के लिए, इसमें जो मैले हम यूज करते हैं, गलप्स के यूज करते हैं, इस गलप्स के विएसे हमारे हाथ में कट लगने और एलेक्ट्रिकल, क्यमिकल और बैली का हजाट से यह हमारे हाथ को सेफ रखता है। हमारा नेक्ट पीपी है, हेरिंग प्रोटेक्शन के लिए, इसके लिए हम एर प्लग और एर मफ यूज़ करते हैं, जो कि बहुत हाई सौन को रिडियूस करता है, और हमारे कानूं को सेव रखता है, हाई तो आज के लिए इतना ही, hopefully वीडियो आपको नोलेजबल लगा होगा, तो आपको ऐसी तरह से और भी टॉपिक पर अगर कोई वीडियो चाहिए, तो हमें कमेंट बोस पर रिक्वेस्ट कीजिए, कमेंट कीजिए, आपको जिस भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए, और वीडिय वीडियो को जाल जाला शेयर कीजिए, ठांक्स.